Indifference curve analysis. देखिए, आपने यूटिलिटी, कार्डिनल यूटिलिटी और ऑर्डिनल यूटिलिटी का कॉन्सेप्ट जो है पढ़ लिया होगा, उस पर वीडियो बन चुका है, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप उसको देख सकते हैं। तो ऑर्डिनल यूटिलिटी कॉन्सेप्ट में क्या होता है कि यहाँ पर जो है आप जो भी यूटिलिटी या फिर जो भी सेटिस्फैक्शन आपको डिफरेंट गुड्स से मिल रहा है, आप उसको नंबर्स में मेजर नहीं कर सकते हो, बल्कि आप क्या करते हो उसको रैंक या फिर ऑर्डर देते हो। कार्डिनल यूटिलिटी में क्या है कि आप सपोज कि एक एप्पल और एक मैंगो खाते हो तो एक एप्पल से आपको 10 यूटिलिटी मिल रही है, एक मैंगो को खाने से आपको 15 यूटिलिटी मिल रही है, यूटिल्स में मेजर करते हैं। ये कार्डिनल अप्रोच हो गया। ऑर्डिनल अप्रोच ये कहता है कि आपने एक एप्पल खाया, आपने एक मैंगो खाया, तो अब यहाँ पे आप जो है कितना यूटिलिटी मिली आप उसको नंबर्स में मेजर नहीं कर सकते हो, बल्कि आप उसको रैंक कर सकते हो। यानी कि आप ये कहोगे कि मुझे सेब खाकर ज़्यादा यूटिलिटी मिली है, ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिला है और मैंगो से कम सेटिस्फैक्शन मिला है। तो आप इस तरीके से रैंक या फिर ऑर्डर या फिर प्रेफरेंस के बेसिस पे उसको ऑर्डर में पुट कर सकते हो, रख सकते हो। क्लियर? तो यही चीज़ ऑर्डिनल यूटिलिटी कॉन्सेप्ट कहलाता है। अब सपोज कि आपको एक एप्पल दिया जाता है खाने को और 3 मैंगो दिया जाता है खाने को, तो आपको एक एप्पल 3 मैंगो खाकर जो सेटिस्फैक्शन मिलता है वही सेटिस्फैक्शन आपको 2 एप्पल और 1 मैंगो खाकर मिलता है। सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन आपको मिल रहा है। आपको एक एप्पल और 3 मैंगो खाकर जो सेटिस्फैक्शन मिलता है, जो यूटिलिटी मिलती है, वही यूटिलिटी, वही सेटिस्फैक्शन आपको 2 एप्पल और 1 मैंगो खाकर मिलता है। तो यानी कि अब यहाँ पे क्या हो गया, आप क्या है यहाँ पर इनडिफरेंट हो गए, यानी कि आपने इस कॉम्बिनेशन में कोई भी डिफरेंस नहीं देखा। आपने यूटिलिटी के अगर पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो यहाँ पे क्या है, यूटिलिटी सेम है, चाहे आप एक एप्पल और 3 मैंगो खा रहे हो, चाहे 2 एप्पल 1 मैंगो खा रहे हो, तो यूटिलिटी सेम है, यानी कि आप इनडिफरेंट हो। तो यही चीज़ इनडिफरेंट जो है कॉन्सेप्ट कहलाता है। तो indifferent implies neutrality of attitude, यानी कि आपका एटीट्यूड न्यूट्रल होता है किसी भी 2 लोगों के या 3 लोगों के बीच में। तो आपने देखा कि एक एप्पल 3 मैंगो में भी सेम यूटिलिटी मिल रही है और 2 एप्पल 1 मैंगो में भी सेम यूटिलिटी मिल रही है, यानी कि यहाँ पे क्या है, न्यूट्रलिटी ऑफ एटीट्यूड है, यानी कि यहाँ पर सेम यूटिलिटी मिल रही है। तो when the consumer gets equal utility from different combination of goods, तो वही चीज़ इंडिफरेंस कहलाती है। The consumer is said to be indifferent on the different bundle when each bundle of two goods give the consumer equal utility। तो ये जो इंडिफरेंस का कॉन्सेप्ट है इसको डेवलप किया था Irish born British economist F Y Edgeworth, यानी फ्रांसिस वाई एजवर्थ ने 1881 में इसको डेवलप किया था और विल्फ्रीडो प्रेटो ने जो है इसका एक्सटेंसिव यूज़ किया था indifference curve का 1906 में। indifference curve को हम जो है आइसो यूटिलिटी कर्व या फिर हम इसको इक्वल यूटिलिटी कर्व के नाम से भी जानते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर नाम से ही क्लियर हो रहा है कि इक्वल यूटिलिटी कर्व यानी कि एक ऐसा कर्व, एक ऐसा कॉम्बिनेशन ऑफ टू गुड्स जो कि सेम यूटिलिटी आपको जो है प्रोवाइड करता है, तो वो indifference curve कहलाता है। क्लियर?
अब हम इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज कि आपको जो है दो फ्रूट्स दिए जाते हैं, एक बनाना और एक मैंगो दिया जाता है। तो आप इसके जो है डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशंस यूज़ करते हो जिससे आपको सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलता है, सेम यूटिलिटी आपको जो है मिलती है। तो पहला कॉम्बिनेशन आपने ए बनाया, ए कॉम्बिनेशन जिसमें आपने 1 बनाना खाया और 15 मैंगो आप कंज्यूम करते हो, 1 बनाना और 15 मैंगो कंज्यूम करते हो, तो आपको जो सेटिस्फैक्शन मिलता है वही सेटिस्फैक्शन कॉम्बिनेशन बी से मिलता है, जहाँ पर आप 2 बनाना और 12 मैंगो आप जो है कंज्यूम कर रहे होते हो। और वही सेम सेटिस्फैक्शन लेवल आपको थर्ड कॉम्बिनेशन से भी मिलता है, जहाँ पर आप 3 बनाना कंज्यूम करते हो और 10 मैंगोज कंज्यूम करते हो। और सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन आपको डी कॉम्बिनेशन से भी मिलता है, जहाँ पर आप 4 बनाना और 9 मैंगो कंज्यूम करते हो। तो यहाँ पे क्या हो गया कि आपने 4 कॉम्बिनेशन बनाए बनाना और मैंगो का यूज़ करके, एक एक्स और एक वाई गुड्स का कंज्यूम करके आपने जो है 4 कॉम्बिनेशन बनाया और इन चारों कॉम्बिनेशन में आपको सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलता है। तो इसी को इंडिफरेंस कहते हैं। और ये जो आप देख रहे हैं टेबल, ये जो आप टेबुलर रिप्रेजेंटेशन देख रहे हैं इस इंडिफरेंस का, इसी को क्या कहते हैं, indifference schedule कहते हैं। तो a tabular representation of the combination of two commodities which yield equal satisfaction to the consumer और among which consumer is indifferent is called indifference schedule। तो ये क्या है, एक टेबुलर रिप्रेजेंटेशन है जो कि different combination of two goods को शो करता है, जो कि सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन जो है या फिर same level of utility consumer को प्रोवाइड कर रहे हैं, या फिर इन कॉम्बिनेशन में जो कंज्यूमर होता है वो इंडिफरेंट होता है, यानी कि आप कंज्यूमर को आप चाहे ए वाला कॉम्बिनेशन दीजिए चाहे सी कॉम्बिनेशन दे दीजिए कंज्यूम करने को, उसको सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलेगा। उसको एक बनाना 15 मैंगो खाने को दो या फिर 3 बनाना और जो है 10 मैंगो खाने को दो, उसको सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलता है। तो ये indifference schedule हो गया। और इसी schedule को जब आप ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हो, ग्राफिकली इसको रिप्रेजेंट करते हो, तो वो चीज़ क्या कहलाती है, indifference curve कहलाती है। आप यहाँ पे ग्राफ में देख सकते हैं कि यहाँ पे पहला कॉम्बिनेशन क्या हो गया ए, जहाँ पर 1 बनाना और 15 मैंगो है। दूसरा कॉम्बिनेशन क्या हो गया बी, जहाँ पर 2 बनाना 12 मैंगोज है। तीसरा कॉम्बिनेशन क्या हो गया सी, जहाँ पर 3 बनाना 10 मैंगोज हैं। और चौथा कॉम्बिनेशन क्या हो गया डी, जहाँ पर 4 बनाना और 9 मैंगोज हैं। तो जब आप इन A B C D point को ज्वाइन करोगे तो एक कर्व बन जाता है और उसी कर्व को क्या कहा जाता है, indifference curve कहा जाता है। A curve joining all points representing bundle among which the consumer is indifferent is called an indifference curve. It is a graphical representation of indifference schedule. तो जो अभी आपने indifference schedule बनाया जहां पर डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन आपने तैयार किए जो कि सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन आपको प्रोवाइड करते हैं, तो जो डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन है उसको जब आप ग्राफिकली रिप्रेजेंट करते हो तो उससे जो कर्व बनता है उसी को क्या कहा जाता है, indifference कर्व कहा जाता है। क्लियर। अब आप इंडिफरेंस schedule को देखिए यहाँ पे, तो पहला कॉम्बिनेशन क्या है, ए, जहाँ पर एक बनाना कंज्यूम कर रहे हैं और 15 मैंगोज कंज्यूम कर रहे हैं और एक सेटिस्फैक्शन जो है आपको प्रोवाइड हो रहा होता है। सेम सेटिस्फैक्शन बी कॉम्बिनेशन, जहाँ पर आप 2 बनाना कंज्यूम करते हो 12 मैंगो को कंज्यूम करके, तो सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलता है, यानी कि जो सेटिस्फैक्शन कॉम्बिनेशन ए से मिला था वही सेटिस्फैक्शन कॉम्बिनेशन बी से, कॉम्बिनेशन सी से, कॉम्बिनेशन डी में भी मिल रहा है। ठीक है, लेकिन आप यहाँ पे देखिए कि एक क्वांटिटी, एक गुड्स की जो क्वांटिटी वो इंक्रीज हो रही है और वहीं पर दूसरे गुड्स की जो क्वांटिटी है वो डिक्रीज हो रही है। यानी कि कॉम्बिनेशन ए में आप 1 बनाना के साथ 15 मैंगो कंज्यूम कर रहे हो, लेकिन कॉम्बिनेशन बी में 2 बनाना यानी कि एक बनाना एक्स्ट्रा कंज्यूम कर रहे हो, तो वहाँ पे आपने जो है मैंगो के 3 यूनिट जो है वो डिक्रीज़ कर दिए, कम कर दिए, तो आपको जो है सेम लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिल रहा है। और इसी चीज़ को क्या कहते हैं, marginal rate of substitution कहते हैं। यानी कि आपने एक एक्स्ट्रा बनाना कंज्यूम करने के लिए आपने कितना मैंगो गिव अप कर दिया, कितना मैंगो कुर्बान कर दिया या फिर छोड़ दिया, उसी को हम क्या कहते हैं, marginal rate of substitution कहते हैं। तो आप देख रहे होंगे कि ए कॉम्बिनेशन में 1 बनाना है, बी कॉम्बिनेशन में 2 बनाना है, तो वहाँ पे मैंगो जो है 3 पीसेज आपने कम कर दिए। वहीं पे सी कॉम्बिनेशन में एक एक्स्ट्रा बनाना आपने लिया तो मैंगो के आपने 2 यूनिट जो है छोड़ दिए, 2 पीस जो है आपने छोड़ दिए। वहीं पे डी कॉम्बिनेशन में आप देखेंगे एक एक्स्ट्रा और बनाना लेने के लिए आपने जो है एक मैंगो जो है वहाँ पे आपने गिव अप कर दिया। तो यही चीज़ marginal rate of substitution कहलाती है। तो यहाँ पे देखिए 3:1 हो गया, यानी कि एक एक्स्ट्रा बनाना पाने के लिए आपने 3 मैंगो कुर्बान किया, एक एक्स्ट्रा बनाना पाने के लिए सी कॉम्बिनेशन में आपने 2 मैंगो कुर्बान किया, वहीं पे एक एक्स्ट्रा बनाना पाने के लिए डी कॉम्बिनेशन में आपने एक जो है वहाँ पर मैंगो जो है वो आपने गिव अप किया। तो यहाँ पे क्या है, आप देख रहे होंगे कि जो MRS यानी कि जो marginal rate of substitution है वो क्या है, डिक्रीज हो रहा है। क्यों डिक्रीज हो रहा है? Because of law of diminishing marginal utility. एक एक्स्ट्रा बनाना पाने के लिए आपने पहले 3 मैंगो कुर्बान किया, गिव अप किया, उसके बाद फिर आपने एक एक्स्ट्रा बनाना पाने के लिए 2 मैंगो आपने गिव अप किया, फिर जो है एक एक्स्ट्रा बनाना पाने के लिए आपने सिर्फ एक ही मैंगो गिव अप किया। यानी कि जो marginal rate of substitution है वो डिक्रीज हो रहा है। क्यों हो रहा है? Because of diminishing marginal utility. यानी कि एक जैसे जैसे आप किसी प्रोडक्ट का कंजम्पशन बढ़ाते हो उसकी जो मार्जिनल यूटिलिटी है वो डिक्रीज होती है। तो अब यहाँ पे जो है एक्स्ट्रा बनाना आप जो कंज्यूम करते जा रहे हो तो कहीं ना कहीं जो एक्स्ट्रा बनाना कंज्यूम करने से जो आपको मार्जिनल यूटिलिटी मिल रही है वो क्या होगी, वो डिक्रीज हो रही है। तो कहीं ना कहीं जो मैंगोज है आप उसको आप कम गिव अप करोगे। भाई आप किसी भी चीज़ को गिव अप कब करोगे? जब आपको दूसरे वाली चीज़ से ज़्यादा मिल रहा होगा, बनाने से ज़्यादा बेनिफिट मिल रहा है, ज़्यादा यूटिलिटी मिल रही है, तभी तो दूसरे को आप जो है ज़्यादा गिव अप कर दोगे। लेकिन जब आप बनाना से आपको कम यूटिलिटी, मार्जिनल यूटिलिटी मिलना स्टार्ट हो जाएगी तो कहीं ना कहीं आप मैंगो को जो गिव अप कर रहे थे उसकी क्वांटिटी आप कम गिव अप करोगे। तो marginal rate of substitution, तो marginal rate of substitution क्या हो गया? The amount of mangoes that the consumer has to forgo in order to get an additional banana so that total utility level being the same is called marginal rate of substitution, यानी कि MRS, यानी कि कितना अमाउंट ऑफ मैंगो जो है वो कस्टमर को छोड़ना पड़ा एक एक्स्ट्रा बनाना पाने के लिए। इस रेट को जो है हम क्या कहते हैं, marginal rate of substitution कहते हैं, जिससे कि जो टोटल यूटिलिटी है वो सेम रहे। या फिर आप कह सकते हो कि MRS is simply the rate at which consumer will substitute banana for mangoes so that her total utility remains constant. या फिर आप कह सकते हैं it is the rate at which the consumer is willing to give up commodity of Y for one more unit of commodity X, यानी कि आप एक एक्स्ट्रा एक्स की यूनिट पाने के लिए आप कितना जो है वाई की कमोडिटी को गिव अप करते हो, छोड़ते हो। तो वही चीज़ क्या है, marginal rate of substitution है। क्लियर। अब हम बात कर लें indifference map का। सपोज कि आपने जो है एक Apple 15 mango, 2 Apple 12 mango, 3 Apple 10 mango consume किया, यानी कि तीन डिफरेंट कॉम्बिनेशन हो गए और इन तीनों से ही आपको जो है एक level of satisfaction, same level of satisfaction मिलता है, that is S1 से हम उसको डिनोट कर देते हैं। इसी तरीके से आपने 2 Apple 16 mango, 4 Apple 13 mango, 6 Apple 11 mango, यानी कि यहाँ पे भी आपने तीन कॉम्बिनेशन यूज़ किया और यहाँ पर जो है आपको डिफरेंट लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिला, यानी कि जो सेटिस्फैक्शन 1x यानी कि एक एप्पल 15 मैंगो खा के मिला, उससे कहीं ज़्यादा 2 एप्पल और 16 मैंगो खाकर जो है आपको टोटल यूटिलिटी मिलती है, जिससे कि आपको S2 level का सेटिस्फैक्शन मिला। यानी कि जो सेटिस्फैक्शन पहले वाले के तीन कॉम्बिनेशन से मिला उससे डिफरेंट लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन तीसरे दूसरे वाले कॉम्बिनेशन से मिला। इसी तरीके से आपने जो है 3 एप्पल और 18 मैंगो खाए, 5 एप्पल 15 मैंगो खाए, 7 एप्पल 13 मैंगो खाए, तो इन तीनों कॉम्बिनेशन से आपको जो है डिफरेंट लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन मिला, जिसको हम S3 से डिनोट कर देते हैं। तो यानी कि आपने तीन अलग अलग कॉम्बिनेशन बनाए और उससे जो है आपको तीन different different level of satisfaction मिलता है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि तीन कॉम्बिनेशन है, तीनों ही डिफरेंट लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन जो है आपको दे रहे हैं। क्लियर। तो जब आप इसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, तीन indifference curve बनेंगे। पहला indifference curve जो है वो S1 को रिप्रेजेंट करता है, दूसरा indifference curve S2 को रिप्रेजेंट करता है और तीसरा indifference curve वो S3 level of satisfaction को रिप्रेजेंट करता है। तो जब इसी को क्या कहा जाता है, इसी को indifference map कहा जाता है। indifference map क्या हो गया, is a collection of indifferent curves in which each curve represent different level of satisfaction. इसको आप जो है फैमिली ऑफ indifference curve भी कह सकते हैं। तो ये क्या हो गया कि ये डिफरेंट indifference curve को रिप्रेजेंट करता है जो कि डिफरेंट लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन को शो करते हैं। क्लियर। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जब आप different combination of two goods को प्रिपेयर करते हो जो कि डिफरेंट लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन दे रहे हैं और उनको जब ग्राफिकली रिप्रेजेंट करोगे तो वहाँ पर मल्टीपल जो है indifference curve आपको फॉर्म होंगे और उसी को जो हम क्या कहते हैं, indifference map कहते हैं। जब सिर्फ एक indifference curve बन रहा है तो सिर्फ indifference curve बन जाएगा, लेकिन एक दो गुड्स की कई सारे indifference curve बन रहे हैं जो कि अलग अलग लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन दे रहे हैं, तो वो indifference map कहलाता है। और यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान रहे, ये आप प्रॉपर्टीज या कैरेक्टरिस्टिक्स भी कह सकते हैं इसकी, कि जितना ज़्यादा indifference curve ऊपर होगा, राइट साइड होगा, उतना ही ज़्यादा लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन होगा, क्योंकि वहाँ पे टोटल यूटिलिटी जो होगी वो ज़्यादा डिराइव होगी। जो IC1 का सेटिस्फैक्शन होगा वो IC2 से कम होगा और IC2 का सेटिस्फैक्शन IC3 से कम होगा। यानी कि यहाँ पे देखें तो IC3 सबसे ज़्यादा सेटिस्फैक्शन देगा, उससे कम IC2, इससे कम IC1 जो है वो सेटिस्फैक्शन देगा। तो higher the indifference curve, higher will be the benefit या फिर higher will be the utility. Wish you all the best, keep watching.